बच्चों, आज हम इस LECTURE VIDEO में सीखेंगे कि अगर हमें गिवन थ्योरम इस प्रकार से हो, if A and B are any two elements of a group G, then the equation ax is equal to b and ay is equal to b have unique solutions in G. Means ये हमें समझाने का ये प्रयास कर रहा है कि अगर G में हम दो एलिमेंट ले, A और B जैसे इसने दिए हैं, तो ये इक्वेशंस है ax is equal to b, तो इसका जो सॉल्यूशन आएगा, भाई हम इसका सॉल्यूशन निकालेंगे x is equal to, suppose करो कि इसका सॉल्यूशन c आ, तो ये c G के अंदर होना चाहिए और ये c एक यूनिक एलिमेंट हो, जो ये नहीं कि भाई हमारे इसके सॉल्यूशन दो प्रकार के आ जाए, जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्यूशन कितने आते हैं, टू आते हैं, तो यहाँ पर कहता है कि सॉल्यूशन भी एक ही होना है। तो यहाँ पर हमें यूनिक सॉल्यूशन भी प्रूव करना है और सोल्व करना है। तो हम लिखते हैं यहाँ पर जो हमें लेकर चलना है उसको प्रूफिंग में लिखते हैं प्रूफ। हमें गिवन क्या है, एक group, given G is a group, एक तो हमने ये लिखा, एंड फिर ए एंड बी दो एलिमेंट भी है इसके, A comma B belong to G, ये हमें गिवन में आ गई। अब हमें लिखना है इक्वेशन, मतलब टू सो that, हमें सो क्या करना है, टू सो that. जब हम ये बातें लिख लेते हैं ना, गिवन क्या है, सो क्या करना है, तो हम इसको समझ पाते हैं आसानी से कि हमें क्या स्टेप लेकर चलने चाहिए। To show that A X is equal to B equation first और Y A equal to B equation second have unique solution in G. अब देखो इसमें हमें टू स्टेप पर ये करना होगा। पहले हम करेंगे इस इक्वेशन के लिए, case first for equation A x is equal to B, इसमें हम पहले इसका सॉल्यूशन निकालेंगे और ये कहेंगे कि ये जी का एलिमेंट है जो सॉल्यूशन आएगा, फिर उसका यूनिकनेस निकालेंगे, अर्थात ये सॉल्यूशन ही इसका एक निश्चित सॉल्यूशन है। तो कैसे करते हैं ये समझना है, दोनों का दोनों इक्वेशन ऐसे ही सोल्व करना है हमको। We have तो वी हमें हमें ये इक्वेशन ले लेना है A x equal to B. Clear. अब देखो <clears throat> देखिए यहां पर ए एक्स के साथ लिखा हुआ है, तो ये एक्स के पास से ये इस ए को हटाना है। अब इनके बीच में एक्स और ए के बीच में जो ऑपरेशन है वो हमें मालूम नहीं कि वो मल्टीपल है या कैसा है, लेकिन क्योंकि हमने पहले भी वीडियो में बताया था कि अगर टू एलिमेंटों के बीच में कोई ऑपरेशन का साइन नहीं आता, जैसे कि ए ए स्टार बी होता है या ए सर्कल बी होता है, ठीक है, इस प्रकार से, या ए इंटू बी आता है, अगर ये नहीं आता तो आप ए बी ये डायरेक्ट लिखते हो, तो आप इसमें ये मान के चलो कि मल्टीपल ऑपरेशन हम कर रहे हैं। क्लियर। तो यहां पर A x is equal to B है, तो इसका मतलब हम मानेंगे कि ए और एक्स को मल्टीपल किया हुआ है आपस में। क्लियर। तो अब आप ये करो भाई, मल्टीपल में तो क्या करते हैं हम, ए को नीचे ले जा सकते हैं ना, x is equal to B upon A, लेकिन ये मेथड गलत है। क्यों? क्योंकि यहां पर हमने कंसीडर ही तो किया है कि मल्टीपल है, लेकिन मालूम तो नहीं इनके बीच में क्या ऑपरेशन किया है। ठीक है, तो इसलिए हमें क्या करना है, इसलिए हम GROUP THEORY में ये प्रोसीजर फॉलो नहीं करते। हम हम क्या करेंगे, इस ए को इससे दूर हटाने के लिए हम बोथ साइड ए इनवर्स से मल्टीपल करेंगे या ए इनवर्स से ऑपरेट करेंगे। तो मैंने क्या किया, A inverse bracket A x is equal to A inverse B, ये आया। अब हम ये जानते हैं कि हम यहां पर एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को यूज में ला सकते हैं, A inverse A bracket x is equal to A inverse B. Clear. अब ए इनवर्स ए हमारा क्या बनेगा, identity E x is equal to A inverse B. तो यहां से x is equal to, क्योंकि आइडेंटिटी को किसी भी एलिमेंट्स के साथ मल्टीपल करने पर वही एलिमेंट मिलता है, तो x is equal to A inverse B, ये हमें x की वैल्यू मिली। अब हमें ये चेक करना है कि ये जो x की वैल्यू आई है ए इनवर्स बी, हमारा ये G के अंदर बिलोंग करता है या नहीं, ये हमें चेक करना है। तो हम क्या करेंगे, हम देखेंगे since A belong to G, तो हम इंप्लाइज कर सकते हैं ए का इनवर्स बिलोंग टू जी। क्यों? क्योंकि जी ग्रुप है। नाउ अब ए का inverse belong to G and B belong to G, तो बेटा हम जानते हैं क्लोजर प्रॉपर्टी अगर अप्लाई की जाए, ए इनवर्स बी बिलोंग किसमें कर जाएगा, जी में, क्लोजर प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग। तो मैं यहां पर लिख रहा हूं, फिर हम ये क्या कहेंगे, hence Hence x is equal to A inverse B belong to G. अब ये बात तो हमें प्रूफ हो गई कि जो इस इक्वेशन का सॉल्यूशन आया वो सॉल्यूशन हमारा G के अंदर बिलोंग करता है। अब हमें दिखाना है ये यूनिक है कि नहीं, तो इसको हमें क्या लिखना होगा, यूनिकनेस इस इक्वेशन के लिए। केस फर्स्ट में हम चल रहे हैं तो पेज लेते हैं सेकंड, यूनिकनेस। यूनिकनेस में क्या लिखना चाहिए, हम लिखेंगे let x one and x two are two solution of A x is equal to B. अब हमें दिखाना क्या है, टू सो that, क्योंकि यूनिकनेस दिखाना है तो क्या दिखाना है, x one equal to x two, ये हमें दिखाना है। क्लियर? नाउ ये बात समझ में आई। सिंस हमारा x one and x two are solutions of A x is equal to B, तो क्या मैं ये इंप्लाइज कर सकता हूं A x one equal to B, A x two equal to B, ऐसा लिख सकता हूं। इनको इक्वेशन को मान सकते हैं हम फोर, वो थ्री मान लीजिए क्योंकि हमने वन और टू पहले ले लिया और इसको फोर। अब ये दोनों इक्वल है ना, तो from three and four implies क्या करेंगे, A x one equal to A x two. अब हमें ये ए को खत्म करना है तो आप यहां पर इंप्लाइज कर दीजिए x one is equal to x two. अब हमने ये ए कैसे खत्म किया, हम लिखेंगे इसको cancellation law, by cancellation law. Clear? तो ये प्रूफ क्या करता है, हेंस इससे ये प्रूफ हो गया कि A x is equal to B has unique solution in G. अब हम बात करेंगे केस सेकंड के लिए। केस सेकंड, केस सेकंड में किस इक्वेशन को यूज करेंगे, four y A equal to B को यूज करेंगे। क्लियर? सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, इसका सॉल्यूशन निकालेंगे। तो we have Y A equal to B. अब देखो y के राइट में लिखा हुआ है a, तो हम क्या करेंगे, ए वाई को ऑपरेट करेंगे ए इनवर्स से और इधर b के भी राइट में ऑपरेट करेंगे ए इनवर्स। अब यहां पर हम एसोसिएटिव प्रॉपर्टी का यूज करके A A inverse is equal to B A inverse ऐसा लिख देंगे। क्लियर। अब यहां पर क्या होगा, y equal to, चलिए ये नहीं लिखते, ए ए इनवर्स का मतलब हुआ E, तो y E equal to B A inverse. Clear. अब यहां से y equal to क्या आ गया, B A inverse. अब ये हमारा बिलोंग करता है G में, क्यों करता है, सिंस इसका रीजन हमें क्या लिखना चाहिए, देखो A belong करता है G को, तो इंप्लाइज करोगे A का inverse belong to G। Now इसका रीजन लिख रहे हैं हम, A inverse belong to G and B belong to G, implies closure property का यूज करके हमने क्या लिखा, B A inverse belong to G, क्योंकि हमें यही तो शो करना है, तो बाय क्लोजर प्रॉपर्टी। तो ये रीजन हमें लिखना चाहिए जिससे कि टीचर समझ सके कि y equal to B A inverse belong to G उसने क्यों लिखा। अब हम इस इक्वेशन के लिए यूनिकनेस सॉल्यूशन लेंगे कि इसका सॉल्यूशन भी यूनिक है, एक ही है। क्लियर। तो पेज लेते हैं नेक्स्ट, यूनिकनेस लेट करोगे, let y1 and y2 are two solution of ya is equal to b। To show that क्या शो करना है यूनिकनेस को दिखाने के लिए कि y1 equal to y2। अब हमें क्या करना है, now since y1 and y2 are solution solutions of y a equal to b, implies क्या कर सकते हैं हम, y1 a equal to b, इसको 5 मान लेते हैं, y2 a equal to b इसको 6 मान लेते हैं, from 5 and 6 same procedure follow करना है जो अभी हमने किया, y1 a equal to y2 a। फिर हम कैंसिलेशन लॉ लगाएंगे, y1 equal to y2, यहां पर लिखेंगे बाई कैंसिलेशन लॉ।
क्लियर? तो ये हमारा प्रूफ हो गया। हेंस हम लिखेंगे कि y A is equal to B has unique solution in G. तो दोनों केस से हमारी थ्योरम क्या होती है, प्रूफ हो जाती है। तो हेंस प्रूफ्ड, ऐसा लिखकर हम इस क्वेश्चन पर या इस थ्योरम के लिए फुल मार्क प्राप्त कर लेंगे। बच्चों, आज का लेक्चर यहाँ तक ही है। अगर आपको ये LECTURE VIDEO पसंद आया है तो आप लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। अगर आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन को भी प्रेस करें, जिससे कि आने वाली हर LECTURE VIDEO का पता आपको सबसे पहले चल सके और आप उसका पूरा पूरा लाभ ले सके। मिलते हैं नई LECTURE VIDEO के साथ एक छोटे से ब्रेक के बाद।
अगर आपने अब तक यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें।